आप लोग शराबबंदी ये मुद्दा काफ़ी चर्चा में हमेशा सुनते रहते हैं, तो आज हम लोग शराब के बैन पर, शराबबंदी पर एक विस्तार से चर्चा करेंगे कि हमारा राज्यों में क्या हाल है शराबबंदी को लेकर। कुछ राज्य आप लोगों को ऐसे देखने को मिलेंगे जहां पूर्ण शराबबंदी है, कुछ राज्यों में कुछ छूट भी मिली हुई है, और भारत में क्या स्थिति है उन पर भी देखेंगे, और हमारा संविधान क्या कहता है शराबबंदी के बारे में, उन पर भी हम लोग बात करेंगे, और शराबबंदी के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हैं, उन्हें भी हम लोग देखेंगे। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि शराब बंद करना, शराब पर बैन करना इतना आसान भी नहीं होता है, क्योंकि राज्य की सबसे ज़्यादा आय शराब से होती है। और आप देखते होंगे कोरोना महामारी आपने देखी होगी, उसमें जब आप देखिए स्कूल भी नहीं खुले थे, कॉलेज भी नहीं खुले थे, बहुत सारी संस्थाएं बंद थी, उस समय शराब की दुकानें खोल दी गई थी आय के लिए, पैसे के लिए। तो उनमें से एक राज्य बिहार भी है जहां पूर्ण शराबबंदी है, नीतीश कुमार की सरकार है और नीतीश कुमार इसके मामले में पीछे नहीं हटते हैं, शराब बैन की हुई है उन्होंने और इसका उन्हें फायदा भी मिलता है। आप देखते हैं कि हमारे देश की आधी आबादी महिलाओं की है और शराब बंद जहां भी होती है तो वहां महिलाओं को काफ़ी फायदा मिलता है। इसका फायदा इसलिए मिलता है क्योंकि आप देखते हैं कि लोग पीकर आते हैं, घर में मारपीट करते हैं, बच्चों आप देखिए शराब में पैसा बर्बाद कर देते हैं, बच्चों की पढ़ाई लिखाई पर भी नहीं हो पाता है, तो उससे काफ़ी परिवार को मुसीबतों का सामना भी करना पड़ता है। और बिहार में बैन होने के बाद भी आप देखिए लोग जहरीली शराब पीते रहते हैं, या आप देखिए आप लोग चोरी छुपे पीते रहते हैं और उससे कई लोगों की डेथ भी होती है, मौत भी होती है। बिहार की बात करें तो पटना इसकी राजधानी, इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल और अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में आपकी दो सौ तैंतीस तैंतालीस सीटें हैं, कितनी? टू फोर्टी थ्री, दो सौ तैंतालीस। विधान परिषद भी है जिसमें पचहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में सोलह सीटें हैं, लोकसभा में चालीस सीटें हैं। चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है कौन? बिहार। और नीतीश कुमार यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। अगर हम लोग शराबबंदी की बात करें तो भारत में शराबबंदी के प्रयास महात्मा गांधी की सोच से प्रभावित हुए हैं और जिन्होंने शराब के सेवन को बुराई से ज्यादा एक बीमारी के रूप में देखा था। किसने? हमारे देश के महात्मा गांधी की बात कर रहा हूं, राष्ट्रपिता की बात कर रहा हूं। और भारत की स्वतंत्रता के बाद गांधीवादी शराबी बंदी के लिए प्रयास करते रहे हैं। जो आप देखिए गांधी के विचारों से प्रभावित होते हैं ना, उन्हें गांधीवादी कह देते हैं, ठीक है।
और इन प्रयासों के कारण संविधान में अनुच्छेद सैंतालीस को शामिल किया गया है और भारत के कई राज्यों ने शराब की बिक्री पर प्रतिबंध लगाया है। उदाहरण के लिए हरियाणा ने मद्य निषेध के कई प्रयास किए हैं, लेकिन अवैध आसवन और अवैध शराब व्यापार को नियंत्रित न कर पाने के कारण उसे इस नीति को छोड़ने के लिए बाध्य होना पड़ा और इसके परिणाम स्वरूप कई मौतें भी हुई। तो वो आपको बता रहा हूं ना कि इतना आसान नहीं है शराब बंद कर पाना, अपने राज्य में हमेशा शराब को बैन रख पाना। और गुजरात में एक मई 1960 से शराबबंदी लागू है, लेकिन कालाबाजारी के जरिए शराब का कारोबार जारी है। बिहार में अप्रैल 2016 में लागू हुई थी शराबबंदी, जो शुरुआत में सफल होती दिखी और कुछ सामाजिक लाभ भी देती दिखी। हालांकि अवैध शराब के सेवन से हुई कई मौतों के बाद यह नीति असफल होती दिख रही है। वर्तमान में पांच राज्य हैं जिसमें बिहार, गुजरात, लक्षद्वीप, नागालैंड और मिजोरम में पूर्ण शराबबंदी है और कुछ आंशिक शराबबंदी वाले राज्य भी हैं। और शराब के संबंध में भारतीय संविधान में क्या प्रावधान है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आप लोग पढ़ते होंगे, संविधान के भाग चार की बात कर रहा हूं, इसमें आर्टिकल सैंतालीस आप लोग पढ़ेंगे। आर्टिकल सैंतालीस क्या कहता है? इसमें उल्लेख किया गया है कि राज्य सार्वजनिक स्वास्थ्य में सुधार के लिए कदम उठाएगा और नशीले पेय तथा स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नशीले पदार्थों के सेवन पर रोक लगाएगा, लेकिन राज्यों पर निर्भर रहता है, करता है, ठीक है। हालांकि डीपीएसपी एस कानून रूपी कानूनी रूपी से रूप से लागू करने योग्य नहीं है। वे लक्ष्य निर्धारित करते हैं। राज्य को ऐसी स्थितियां स्थापित करने की आकांक्षा रखनी चाहिए जिससे इसके तहत नागरिक एक अच्छा जीवन जी सकें। और इस प्रकार भारतीय संविधान शराब को एक अवांछनीय बुराई के रूप में भी देखता है और जिसे राज्यों द्वारा नियंत्रित करने की आवश्यकता है। और आप देखिए कई धर्मों में शराब को गलत भी माना गया है। सातवीं अनुसूची क्या कहती है इसमें? संविधान की सातवीं अनुसूची के अनुसार शराब एक राज्य का विषय है। आप लोग सातवीं अनुसूची में देखते हैं ना, राज्य सूची, समवर्ती सूची, संघ सूची, तो उसी में बात हो रही है शराब आपका राज्य का विषय है और राज्य सरकारें ही का इस पर कानून ला सकती हैं, कदम उठा सकती हैं। यानी राज्य विधानसभाओं के पास इसके बारे में कानूनी कानून का मसौदा तैयार करने का अधिकार और जिम्मेदारी है, और जिसमें मादक पदार्थ, शराब का उत्पादन, निर्माण, कब्जा, परिवहन, खरीद एवं बिक्री शामिल है। और इस प्रकार शराबबंदी और निजी बिक्री के बीच पूरे स्पेक्ट्रम में आने वाले शराब के संबंध में कानून सभी राज्यों में अलग-अलग देखने को मिलेंगे। सभी राज्यों द्वारा शराब पर प्रतिबंध न लगाए जाने के कारण क्या है? यानी कि वो कहते हैं ना कि इतना शराब, संविधान शराब पर प्रतिबंध को एक लक्ष्य के रूप में निर्धारित करता है, फिर भी अधिकांश राज्यों के लिए शराब पर प्रतिबंध लगाना बहुत मुश्किल है। यह मुख्य रूप से इसलिए क्योंकि शराब से प्राप्त राजस्व को नजरअंदाज करना आसान नहीं है। और अगर नीतीश कुमार इसको नजरअंदाज कर रहे हैं तो एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा कदम है चीफ मिनिस्टर का बिहार की, कि वो कम से कम इस राजस्व की अनदेखी तो कर रहे हैं।
और इसने राज्य सरकारों की राजस्व में लगातार बड़े हिस्से का योगदान दिया है। सबसे ज्यादा आय होती है, कहने का मतलब यही है। उदाहरण के लिए महाराष्ट्र राज्य में शराब से प्राप्त राजस्व अप्रैल 2020 में देश भर में कोविड लॉकडाउन के दौरान 11,000 करोड़ रुपए का था, जबकि मार्च 2000 मार्च में यह 17,000 करोड़ रुपए का था। अब समझ में आया आप लोगों को, 17,000 करोड़ रुपए। तो इतना नुकसान होता अगर आप देखिए शराबबंदी होती। और इसके फायदे अगर नुकसान की बात करें तो फायदे तो यही कि विभिन्न अध्ययनों में शराब को घरेलू दुर्व्यवहार और घरेलू हिंसा से जोड़ने के साक्ष्य प्रदान किए गए हैं। और ये तो आप लोग देखते हैं कि आपके आसपास की घटनाएं भी आप लोगों को याद आती होंगी कि आप देखते हैं कि एक व्यक्ति पीकर आता है, उसके बाद अपने बच्चों को, अपनी पत्नी और परिवार को मेंबरों को पिटाई करता है, मारपीट करता है, और जितना कमाता है उसमें से अधिकतर वो आप देखते हैं कि इसी पर उड़ा देता है। इससे उसके घर की जो आर्थिक स्थिति भी रहती है वो भी खराब बनी रहती है, बच्चे पढ़ भी लिख भी नहीं पाते हैं। बिहार का मामला, महिलाओं के खिलाफ अपराधों की दर प्रति एक कितना एक लाख महिला आबादी और घटना पूर्ण संख्या दोनों के स्पष्ट संदर्भ में स्पष्ट रूप से गिरावट आई है। और कहते हैं कि जो महिलाएं हैं वो नीतीश कुमार को काफी सपोर्ट भी करती हैं, उन्हें वोट भी देती हैं। सबसे ज्यादा अगर महिलाओं के वोट की बात करें ना आप लोग, तो नीतीश कुमार को मिलता है बिहार में, ऐसा देखने को ऐसी कई रिपोर्टें बताती हैं। इसके नुकसान की बात करें तो संगठित अपराध समूहों को मजबूत करना, निषेध एक संपन्न भूमिगत अर्थव्यवस्था के लिए अवसर प्रदान करता है जो राज्य के नियामक ढांचे के बाहर शराब वितरित करता है, या संगठित अपराध समूहों या माफिया को मजबूत करने से लेकर नकली शराब के वितरण तक की समस्याएं उत्पन्न करता है। और बिहार के मामले में यह देखा गया था कि शराबबंदी लागू होने के एक वर्ष बाद मादक द्रव्यों के सेवन में वृद्धि हुई थी। सरकार ने शराब को और अधिक दुर्गम बना दिया, फिर भी इसे पूरी तरह से प्रचलन से बाहर करना असंभव है। और देखिए वो कहते हैं ना कि जिन्हें पीना होता है वो व्यवस्था कर ही लेते हैं कहीं ना कहीं से। और आप देखिए कई लोग तो जो आप देखिए नशीले पदार्थ आते हैं ना, उनका भी सेवन करने लगते हैं और उसका नुकसान भी होता है। समाज के गरीब वर्गों पर प्रभाव, तो आप देखेंगे कि समाज के गरीब वर्गों को असमान रूप से प्रभावित करता है और उच्च वर्ग अभी भी महंगी और सुरक्षित शराब खरीदने में सक्षम है। बिहार में इसके निषेध कानून के तहत दर्ज अधिकांश मामले अवैध और निम्न गुणवत्ता वाली शराब की खपत से संबंधित हैं। हमारे देश में आप लोग देखेंगे ऐसा देखने को मिलता है कि शराब की बात होती है उसे गलत मानने लगते हैं, लेकिन आप देखिए क्वालिटी में भी फर्क रहता है। एक तो आप देखते हैं कि वही शराब रहती है जिनसे पीकर लोग पड़े रहते हैं, आसपास आप लोग देखते रहते हैं, धरती में लेटते रहते हैं। एक अच्छी शराबें भी रहती हैं, क्वालिटी भी रहती है और महंगी शराब रहती है, और आप देखिए बड़े बड़े लोग उसी को पीते हैं, तो ऐसी भी रहती है।
और न्यायपालिका पर बोझ की बात करें तो बिहार ने अप्रैल 2016 में पूर्ण शराबबंदी लागू की थी। हालांकि इससे निश्चित रूप से शराब की खपत में कमी आई, लेकिन संबंधित सामाजिक, आर्थिक और प्रशासनिक लागत शराबबंदी के लाभ को सही ठहराने के लिए बहुत अधिक रही है। और शराबबंदी ने न्यायिक प्रशासन को पंगु बना दिया। और पूर्व से जी C J I N V Ramana ने कहा था कि बिहार में शराबबंदी जैसे निर्णयों ने न्यायपालिका पर भारी बोझ डाला है। वर्ष 2021 तक न्यायालयों में शराब प्रतिबंध से संबंधित तीन लाख मामले लंबित थे। अब आप देखिए, कोई पीता हुआ मिला, उसका केस हो गया, वो केस आप देखें क्या बनता है, आगे चलकर न्यायपालिकाओं पर बोझ बढ़ते हैं और केस बनते जाएंगे। तो इसके फायदे हैं, वो कहते हैं ना कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरह से फायदे भी और नुकसान भी। और एक सूक्ष्म दृष्टि की कोण की आवश्यकता है इसमें। सार्वजनिक स्वास्थ्य की आवश्यकताओं से समझौता किए बिना शराब उत्पादन बिक्री के विनियमन को एकीकृत करने वाले सूक्ष्म दृष्टिकोण की आवश्यकता है। एक प्रभावी और स्थायी शराब नीति का लक्ष्य कई हितधारकों जैसे महिला समूहों, विक्रेताओं के बीच समन्वित कार्रवाई के माध्यम से ही प्राप्त किया जा सकता है। शराब का विनियमन, विनियमन पक्ष में शराब पीकर गाड़ी चलाने, शराब के विज्ञापनों पर नियमों को कड़ा किया जा, जा सकता है और अत्यधिक शराब पीने के खतरे संबंधी लेबलिंग को अनिवार्य किया जा सकता है। और विकसित देशों ने अत्यधिक शराब के सेवन के परिणामों को देखते हुए लोगों को शिक्षित करते करने हेतु व्यवहारिक परामर्श को अपनाया और इस तरह के अभियान अभियान लोगों को उनकी जीवन शैली के बारे में शिक्षित विकल्प प्रदान करने में मदद भी करते हैं। और जो पढ़े लिखे होते हैं, जो शिक्षित होते हैं, जागरूक होते हैं, वो आप लोगों ने ऐसी हरकतें नहीं देखी होंगी कि शराब पीते हुए होंगे तो आराम से पीते होंगे, अपने आराम से रहते होंगे। लेकिन आप देखते हैं कि जो मारपीट होती है, घरेलू हिंसा होती है, इस मामले में आप देखते हैं कि आज शिक्षित जो जिनमें जागरूकता की कमी है उन्हीं में देखी जाती है। तो अपने फायदे भी हैं, नुकसान भी हैं।